परिवहन विभाग द्वारा बढ़ाए गए रोडवेज बसों के किराए को लेकर आम आदमी पार्टी के जिला महासचिव मोहम्मद जफर ने परिवहन विभाग के मंत्री को लिखा पत्र। आपको बताते चले, जनपद रामपुर में आम आदमी पार्टी के जिला महासचिव मोहम्मद जफर ने परिवहन विभाग द्वारा बढ़ाए गए रोडवेज के किराए को लेकर परिवहन विभाग के मंत्री को पत्र लिखकर कम करने की मांग करी। वहीं इस मौके पर आम आदमी पार्टी के जिला महासचिव मोहम्मद जफर और क्या कह रहे हैं।
देखिएगा, मैं ये पत्र उत्तर प्रदेश के परिवहन मंत्री को लिख रहा हूँ, जो उन्होंने किराया बढ़ाया है रोडवेज़ की बसों का उत्तर प्रदेश के अंदर। ये एक बेरोज़गार जो लोग हैं उन लोगों की जेबों पर बहुत बड़ा असर पड़ने जा रहा है, क्योंकि आज के टाइम में अपनी फैमिली को पालना बड़ा मुश्किल काम हो चुका है। उसके ऊपर से लोग ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लोग आज के टाइम में बेरोज़गार हैं, पकौड़े तल रहे हैं। अब कोई बंदा अगर किसी जगह पर जॉब भी करता है, अगर उसकी पाँच हज़ार की नौकरी है तो तीन हज़ार तो किराए में दे के चला जाएगा। तो लोगों पर क्या मतलब क्या बचेगा उसके पास में? लोग आत्महत्याएं करने के अलावा दूसरा उनके पास कोई चारा नहीं बचेगा। मैं हाथ जोड़ के गुहार लगाता हूं उत्तर प्रदेश के परिवहन मंत्री से कि वो इस जो जुल्म उन्होंने किया है, जो किराया उन्होंने बढ़ाया है रोडवेज़ बसों का, उस पर वो उसको वापस लें और जो किराया कम से कम करें। देखिएगा आप, उत्तर प्रदेश के अलावा एक सरकार दिल्ली के अंदर चल रही है, आम आदमी पार्टी चला रही है। उसको आप वहाँ पर देखेंगे बसों के अंदर महिलाओं का सफ़र बिल्कुल फ्री है, बुज़ुर्गों का सफ़र वहाँ पर बिल्कुल फ्री है। वहाँ की बसों की कंडीशन आप देखेंगे, एसी बसें हैं वहाँ पर, साफ़ सुथरी बसें हैं वहाँ पर। इसके अलावा सिक्योरिटी गार्ड बसों के अंदर रख-, रखे हुए हैं। इसके अलावा वहाँ पर महिलाओं के लिए कहीं भी पूरी दिल्ली के अंदर जा सकती हैं, कोई किराया नहीं है। आप फोकस करिए, रोज़गार पर फोकस करिए, आपको रोज़गार देना चाहिए, आप फैक्ट्रियाँ लगाइए, आप टैक्स तो ले रहे हैं उत्तर पूरे हिंदुस्तान के अंदर लोगों से, उनको बदले में क्या दे रहे हैं? डीजल भी आप महंगा कर देते हैं, आप पेट्रोल भी महंगा कर देते हैं, आप एलपीजी गैस भी महंगी कर देते हैं, आप बिजली की दरें भी बढ़ा देते हैं, आप दूध पर भी टैक्स जीएसटी ले रहे हैं, आप कफन पर भी जीएसटी ले रहे हैं। मैं ये चाहता हूँ कि किसी भी तरीके से जो इन्होंने किराया बढ़ाया है, किराए को वापस किया जाए और दिल्ली की तर्ज पर उत्तर प्रदेश के अंदर भी आवाम को राहत दी जाए, बिजली फ्री दी जाए, स्वास्थ्य उनके लिए फ्री किया जाए और ख़ासकर बसों का किराया माफ़ किया जाए, बिल्कुल फ्री किया जाए। मैंने एक परिवहन मंत्री उत्तर प्रदेश को पत्र लिखा है जिसमें मैंने ये मांग करी है कि वो जो किराया उन्होंने बढ़ाया है बसों का, रोडवेज़ बसों का, वो किराया वापस लिया जाए और किराए को घटाया जाए, ना कि बढ़ाया जाए। मुझे ये उम्मीद है कि अ, मेरी इस बात पर उत्तर प्रदेश परिवहन, परिवहन मंत्री गौर करेंगे और किराया वापस करेंगे जो उन्होंने बढ़ाया है।